जाएँगे। दिखाइए जरा ग्लोब का मूड भी दिखा देता हूँ। चाइना बंद है आज। चाइना कल फाइनली खुलेगा लंबी छुट्टी के बाद, हफ़्ते भर की छुट्टी के बाद। जब खुलेगा तब उस पर फोकस करेंगे। अभी एशिया बाकी जो है सब ठीक ही कर रहा है, सब इन ग्रीन है क्योंकि यूएस से वीकेंड का हैंडओवर बढ़िया था। ठंडी अक्टूबर महीने की शुरुआत हुई थी, पर फाइनली जाते जाते फ्राइडे को एक अच्छा सेशन पैन आउट हुआ। एक सवा परसेंट, तीनों बेंचमार्क्स मजबूत और आज सुबह के फ्यूचर्स एकदम फ्लैट है। तो तब अब की पहली प्लेट हम डाइजेस्ट करके गए थे यूएस फ्यूचर्स फ्लैट, उसके सामने एक सवा परसेंट उछाल आ गया है। तो इसीलिए आपको बढ़िया डिफरेंशियल है जो आज सुबह सुबह डाइजेस्ट करना है। और वहाँ से जाना जाए भाई, यूएस में वैसे वो जॉब्स रिपोर्ट अवेटेड थी, मिडिल ईस्ट में सरदर्द बना हुआ था, तो उससे रिलेटेड डेवलपमेंट सब जान लेंगे। और गुड मॉर्निंग, कैसा मूड?
गुड मॉर्निंग आशीष। और no bad news is good news जिसे कहते हैं।
हाँ।
तो हमें वीकेंड पर जाते जाते एक चिंता थी कि इसराइल क्या करेगा, कोई बड़ी बात नहीं हुई जिस तरह की चिंता थी कि तेल के ठिकानों पर हमला।
ठंडा पड़ गया मामला कि ऐसा कुछ नहीं है, कुछ भी कभी भी हो सकता है।
एक ओवरहैंग अभी भी बना हुआ है हाँ। कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, मगर फॉर नाउ वीकेंड पर तो कुछ नहीं हुआ। जैसे उनके जो ऑन ग्राउंड ऑपरेशंस है वो तो जारी है। आज सुबह भी खबर आई थी कि बेरूत के दक्षिणी इलाकों में अभी भी बमबारी की जा रही है इसराइल की तरफ से, और आज जो है वो इसराइल पर हुए हमले की पहली बरसी है, एक साल पूरा हुआ है इस हादसे को। और ग्लोबल मार्केट्स इस तरह के अगर आप हादसे होते हैं तो मार्केट्स पर असर पड़ता है, एसेट क्लासेस पर असर पड़ता है। लेकिन ये जो अगली प्लेट जो आएगी आपके स्क्रीन पर, उससे आपको पता चलेगा कि ग्लोबल बाज़ारों ने इस इवेंट को एक ओवरहैंग की तरह भले ट्रीट किया हो, मगर उसके ज़्यादा असर नहीं पड़ा है, क्योंकि पिछले एक साल में dow jones जो है वो लगभग लगभग तीस फीसदी ऊपर है, नैस्डैक पैंतीस फीसदी ऊपर है। ये देखिए निफ्टी, ये तो हाल फिलहाल की गिरावट हुई है निफ्टी में, इस वजह से निफ्टी भी अट्ठाईस फीसदी ऊपर है, वरना ये आंकड़ा और ज़्यादा होता। लेकिन अगर आप देखें तो तेल पर इसका जो असर पड़ता है, अमूमन ऐसा जब हादसे होते हैं तो तेल की कीमतों में उछाल आता है। पिछले साल इसी वक्त तेल की कीमतें लगभग कुछ पचासी डॉलर के आसपास थी, अब वो सतहत्तर डॉलर के आसपास है। तो ब्रेंट बढ़त के बजाय घाटे में चल रहा है पिछले एक साल का अगर डेटा देखा जाए तो। लेकिन एक एसेट क्लास ऐसा है जिसने आउट परफॉर्म करा है, वो है सोना। सोने के भाव में पैंतालीस फीसदी का उछाल देखा गया है एक साल में। ये एक हेवन बाइंग जिसे कहते हैं, इस तरह के जब जियोपॉलिटिकल इवेंट्स होते हैं तो हेवन बाइंग में बढ़त आती है। तो सोने के भाव पिछले साल 1800 डॉलर के आसपास थे, अब 2600 डॉलर है, लोग कह रहे हैं 3000 तक जाएगा सोना। तो एक ये एक आउट परफॉर्मर रहा है। इक्विटीज़ तो चलिए अच्छा किया ही है, मगर सोने ने सबको आउट परफॉर्म किया है एसेट क्लास की वजह से। अब यूएस के बाज़ारों में आपने जैसे कहा फ्राइडे का सत्र अच्छा था, वो अच्छा इसलिए था क्योंकि दो जो बहुत महत्वपूर्ण आंकड़े आने थे, नॉन फार्म पेरोल्स के और महंगाई बेरोजगारी के आंकड़े। नॉन फार्म पेरोल्स में अनुमान ये था कि डेढ़ लाख नौकरियां जुड़ेंगी, जुड़ी ढाई लाख।
हम्म।
काफ़ी बेहतर। बेरोजगारी की दर का जो अनुमान था वो था कि वो स्थिर रहेंगी एट 4.2 परसेंट, आई 4.1 परसेंट। तो ये बात बाजार को अच्छी लगी, इस वजह से सारे बाजार ऊपर थे, तीनों बेंचमार्क इंडिसेस ऊपर थे और इस फ्राइडे की बढ़त की वजह से मंडे से थर्सडे तक जो ये तीनों बाजार लड़खड़ा रहे थे वो हफ्ते में बढ़त के साथ बंद हुए। मामूली सी बढ़त लेकिन बढ़त, तो अब इनसाइड एज लगे या आउटसाइड एज लगे, चौका तो चौका होता है, तो बढ़त बढ़त होती है। तो वीकली गेन के साथ रजिस्टर हो गया रिकॉर्ड बुक्स में। अभी आने वाला हफ्ता बहुत महत्वपूर्ण है हमारे बाजारों के लिए भी, यूएस के बाजारों के लिए भी। अब होना यह है कि बहुत सारे डेटा आने वाले हैं। आज कंज्यूमर क्रेडिट का डेटा आएगा, कल ट्रेड डेफिसिट का डेटा आएगा, बुधवार को जो एफओएमसी की बैठक हुई थी जिसमें 50 बेसिस पॉइंट्स की ब्याज दरें काटी गई थी उसके मिनट्स आएंगे, तो उससे ये पता चलेगा कि कौन से फेड ऑफिशियल ने क्या कहा। बयानबाजी का दौर तो जारी रहेगा, इस हफ्ते भी काफ़ी सारे फेड ऑफिशियल्स बयान देने वाले हैं। गुरुवार को इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स तो आने ही है, मगर उसके साथ ही साथ महंगाई के आंकड़े आएंगे, तो उससे ये पता चलेगा कि फेड कहाँ तक पहुंचा है अपने दो फीसदी के लक्ष्य से। और शुक्रवार को जो है वो प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स के आंकड़े आएंगे। तो एक डेटा हैवी हफ्ता है अमेरिका के बाजारों के लिए भी। और अर्निंग सीजन की शुरुआत यहाँ भी होने वाली है और वहाँ भी होने वाली है। हाँ। कल पेप्सी के नतीजे आएंगे वहाँ, फिर गुरुवार को डेल्टा एयरलाइंस के नतीजे आएंगे, गुरुवार को डोमिनोज पिज्ज़ा के नतीजे आएंगे। तो गुरुवार को महंगाई और पिज्ज़ा दोनों के आंकड़े आने वाले हैं, तो पता चलेगा उससे कि अमेरिका के लोगों ने पिज्ज़ा खाना <laughs> छोड़ा है या नहीं। और शुक्रवार को जो है बड़े नतीजे आएंगे, जेपी मॉर्गन के, वेल्स फार्गो के, जो बड़े बैंक्स हैं वहाँ के, वहाँ के नतीजे आएंगे। तो एक बड़ा डेटा हैवी वीक है अमेरिका के बाज़ारों के लिए भी। एशिया के बाज़ार आज सुबह काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। चाइना के बाज़ार कल खुलेंगे, वो एक बड़ी चीज़ देखने वाली होगी, क्योंकि वहाँ पर अब खबरें ये आ रही है कि कल वहाँ पर जो इकोनॉमिक उनकी जो विंग है वो एक ब्रीफिंग करने वाली है स्टिम्युलस को लेकर, उस पर नज़र होगी। चाइना के बाद एक इस एक हफ्ते में काफ़ी कुछ हुआ है, तो वहाँ पर बाज़ार का क्या रिएक्शन होगा और रीओपनिंग के बाद वो देखा जाएगा। तो कुल मिलाकर बात यह है कि एक ओवरहैंग बना हुआ है कि इसराइल क्या करेगा, मगर बाजार का कहना है जब करेगा तब देखेंगे। फॉर now फॉर नाउ एक बड़ा कैविएट है, माहौल ठीक है।
माहौल ठीक है, कोई बुरी खबर नहीं दिख रही है इस समय। चाइना जब बंद हो रहा था तो आठ परसेंट मजबूती के साथ शंघाई बंद हुआ था। सात दिन बाद कल खुलेगा तो देखते हैं। निकाल तो लिया उन्होंने इतना सारा डालने के लिए, अभी और क्या करेंगे देखते हैं। गिफ्ट निफ्टी तो खैर आज संकेत अच्छे दे रहा है। और माज जो मेंशन कर रहे थे ग्लोबली इस हफ्ते वैसे अब फिर से सिर्फ middle east crisis पे सबकी नजर है। अब तक इसराइल चुप बैठा है ऐसा लग रहा है, पर वो फ्लूइड है सिचुएशन, उस पर नजर रखिएगा। हमारे यहाँ आज से आरबीआई की तीन दिनों की एमपीसी, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, और वो नई गठित हुई है, उसकी बैठक शुरू हो रही है। तो वेनसडे सुबह दस बजे अपनी क्रेडिट पॉलिसी आ रही होगी। इसी के साथ साथ थर्सडे के दिन हमारा रिजल्ट सीजन का आगाज हो जाएगा, क्योंकि दिग्गज टीसीएस के थर्सडे को रिजल्ट्स आने हैं और उसी दिन यूएस का इन्फ्लेशन प्रिंट भी आएगा।
ठीक है, ये है इस हफ्ते के हाइलाइट्स, लेकिन अब चले जाए वीरू के पास, समझा जाए मार्केट्स में ये जो हल्का बहुत हरियाली नजर आ रही है इसको कैसे प्ले करा जाए। पेनफुल रहा था बीता हफ्ता, बढ़िया रहा था फ्राइडे का वो की वो strategy, sell sell on rise के अप्रोच के साथ अपन लोग उतरे थे और ये बातचीत हुई थी ऊपरी स्तर पर बिकवाली का प्रेशर फिर हावी होगा, पूरा 470 पॉइंट दिन के हाई से इवेंचुअली हम करेक्ट हुए।